हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes by Rajput Sunny के सोशियोलॉजी के चैनल पे। तो आज हम विवेचनात्मक सिद्धांतकार जुर्गिन हैबरमास के बारे में जानेंगे। तो जुर्गिन हैबरमास का जन्म उन्नीस सौ उनतीस में गुरमेरबख में हुआ था। 1956 में फ्रैंकफर्ट संप्रदाय से जुड़ने पर उन्होंने एडोर्नो के सहयोगी के रूप में कार्य किया है। फ्रैंकफर्ट संप्रदाय को आलोचनात्मक संप्रदाय के रूप में भी जाना जाता है। यह प्रश्न सीधे सीधे पूछ लिया जाता है कि फ्रैंकफर्ट संप्रदाय को किस रूप में जाना जाता है, तो यह आलोचनात्मक संप्रदाय या विवेचनात्मक संप्रदाय के रूप में जाना जाता है। तो फ्रैंकफर्ट संप्रदाय के बौद्धिक आधार के अनुरूप ही हैबरमास भी हीगल और मार्क्स के विश्लेषण के द्वंद्वात्मक उपागम एवं उनकी कृतियों से प्रभावित रहे हैं, परंतु अपने बौद्धिक उपागम में उन्होंने मार्क्स की अपेक्षा हीगल के उपागम के संदर्भों का प्रयोग अपेक्षाकृत अधिक किया है। तो जुर्गिन हैबरमास हीगल और मार्क्स दोनों से प्रभावित थे, लेकिन उन्होंने अपने उपागमों में मार्क्स की अपेक्षा हीगल से ज़्यादा प्रभावित देखा गया, अर्थात उनकी संदर्भों को अधिक प्रयोग किया है। आगे सामाजिक परिवर्तन के संदर्भ में हैबरमास ने अपनी पुस्तक थियरी ऑफ कम्युनिकेटिव एक्शन 1981 में व्यक्तियों के निजी दृष्टिकोण को अपनी विवेचना का मुख्य आधार बनाया। तो उनकी प्रमुख पुस्तक क्या थी? थियरी ऑफ कम्युनिकेटिव एक्शन 1981 में जो आई है, इसमें उन्होंने व्यक्तियों के निजी दृष्टिकोण, दृष्टिकोण क्या था उनका, व्यक्तियों के निजी दृष्टिकोण को अपनी विवेचना का मुख्य आधार बनाया है। उद्विकास के प्रारूप पर आधारित karlmarx की सामाजिक उद्विकास की अवधारणा के अनुसार ही जुर्गिन हैबरमास ने मानव समाज के ऐतिहासिक वर्गिक विकास के विभिन्न चरणों को विकसित किया है या विश्लेषित करते हैं। उन्होंने अपनी पुस्तक लेजिस्लेटिव क्राइसिस, एक अन्य महत्वपूर्ण पुस्तक उनकी लेजिस्लेटिमेशन क्राइसिस में उन्होंने अपनी इसकी विधिवत चर्चा की है। इस संदर्भ में उन्होंने इस सामाजिक व्यवस्थाओं में निम्नांकित रूप से चिन्हित व श्रेणीबद्ध किया है। तो उन्होंने सामाजिक उद्विकास की अवधारणा के रूप में, समाज के उद्विकास की अवधारणा के रूप में मार्क्स को फॉलो किया है, यह इतने से पता चलता है। उन्होंने निम्नतः समाज के विकास में निम्न समाजों की बात कही है। पहला आदिम समाज, दूसरा परंपरागत समाज प्रिमिटिव सोसाइटी, दूसरा परंपरागत समाज ट्रेडिशनल सोसाइटी। परंपरागत समाज के अंतर्गत उन्होंने प्राचीन समाज और सामंती समाज की बात की है, एंशिएंट सोसाइटी और फ्यूडल सोसाइटी। तीसरा वे पूंजीपति या पूंजीवादी समाज की बात करते हैं, कैपिटलिस्ट सोसाइटी। कैपिटलिस्ट सोसाइटी के अंतर्गत उन्होंने तीन तरह के समाजों की बात की है। एक उदारवादी पूंजीवाद लिबरल कैपिटलिस्ट, संगठित पूंजीवाद ऑर्गेनाइज्ड कैपिटलिस्ट या उत्तर पूंजीवाद या पोस्ट कैपिटलिस्ट। तो यह बात उन्होंने समाज के उद्विकास के बारे में निम्न चरणों में बताया है। उन्होंने कहा आदिम समाज, उसके बाद परंपरागत समाज। परंपरागत समाजों में उन्होंने प्राचीन समाज और सामंती समाजों की बात करते हैं। और तीसरा उन्होंने पूंजीवाद समाज बताया। पूंजीवाद सॉरी पूंजीवादी समाज के अंतर्गत उन्होंने उदारवादी पूंजीवाद या संगठित पूंजीवाद एवं उत्तर पूंजीवाद समाज की बात करते हैं। आगे उन्होंने मानव समाज के उद्विकास से संबंधित श्रेणियों के तुलनात्मक रूप में विश्लेषण किया है, अर्थात तुलनात्मक रूप karlmarx और जुर्गिन हैबरमास का। जहाँ karlmarx बात करते हैं जनजातीय समाज की, वहीं हैबरमास आदिम समाज की बात करते हैं। karlmarx ने प्राचीन एवं सामंतवादी समाज की बात कही है, तो हैबरमास ने परंपरागत समाज की बात की है। karlmarx पूंजीवाद समाज की बात करते हैं, वहीं हैबरमास भी पूंजीवाद समाज की बात करते हैं। karlmarx के अंतर उन्नीसवीं शताब्दी का पूंजीवाद समाज उन्होंने बताया है, तो उसको उन्होंने उदारवादी पूंजीवाद के रूप में देखा है। बीसवीं शताब्दी का पूंजीवाद समाज शोषक प्रारूप को उन्होंने संगठित पूंजीवाद के अंतर्गत हैबरमास देखते हैं, और जबकि राजकीय या समाजवादी या साम्यवादी समाज को हैबरमास पश्च या उत्तर पूंजीवादी समाज के रूप में देखा है। यह karlmarx और जुर्गिन हैबरमास के उद्विकासी क्रम का तुलनात्मक विश्लेषण था। आगे उन्होंने मार्क्स की तरह ही हैबरमास नए सामाजिक विन्यासों एवं व्यवस्थाओं को विद्यमान सामाजिक व्यवस्था में अंतर्निहित द्वंद्वों के कारण उत्पन्न हुआ मानते हैं। हैबरमास मानते हैं, जिस तरह मार्क्स माना है कि समाज में सामाजिक व्यवस्था में निहित विद्यमान सामाजिक विन्यासों एवं व्यवस्थाओं में विद्यमान सामाजिक व्यवस्था का अंतर्निहित अर्थात समाज का विकास द्वंद्वों के कारण ही होता है, ऐसा उनका भी मानना है। आधुनिक समाज के विकास के बारे में हैबरमास की मान्यता रही है कि आधुनिक समाजों के विकास में धर्म के सहारे जनश्रुतियों से लेकर दर्शन एवं व्याचार की सर्वोच्च रूप में महत्व रखते हैं। आधुनिक समाज के बारे में उन्होंने धर्म के सहारे जनश्रुतियों एवं दर्शन और वैचारिकी को सर्वोच्च रूप से महत्व दिया है। उन्होंने कहा आधुनिक समाज में इनका प्रमुख योगदान है। हैबरमास के अनुसार उदारवादी पूंजीवाद के संगठित पूंजीवाद में रूपांतरित होने की संक्रमणशील प्रक्रिया में दो महत्वपूर्ण परिवर्तन होते हैं। पहला उन्होंने बताया कि विशाल औद्योगिक प्रतिष्ठानों का उदय तथा प्रतिस्पर्धी पूंजीवाद का लोप। तो उन्होंने कहा जहां एक तरफ विशाल औद्योगिक प्रतिष्ठानों का उदय होगा, वहीं दूसरी तरफ प्रतिस्पर्धी पूंजीवाद का विघटन होगा। राज्य फिर से उभार होगा जो बाजार में क्रमशः हस्तक्षेप करके उसका नियंत्रण करता रहेगा। राज्य पर फिर से उभार प्रस्तुत वस्तुतः व्यवस्था में आर्थिक उतार चढ़ाव एवं इनमें उत्पन्न हुई गंभीर समस्याओं के कारण होता है।
तो उन्होंने कहा कि बाजार पर राज्य का हस्तक्षेप फिर से आएगा, जो कि बाजार के आर्थिक उतार चढ़ाव आदि गंभीर समस्याओं का कारण उत्पन्न करेगा। हैबरमास ने इस मान्यता के साथ आगे बढ़ते हैं कि परंपरागत मार्क्सवाद तथा इसकी आधारभूत मान्यताओं के सहारे उत्तरवर्ती पूंजीवादी सामाजिक व्यवस्था एवं संरचना की यथार्थपरक एवं उपयोगी व्याख्या संभव नहीं है। तो हैबरमास क्या कहते हैं कि मार्क्सवाद तथा इनकी मान्यताओं के सहारे उत्तर पूंजीवादी सामाजिक व्यवस्था का सही सही व्याख्यान नहीं किया जा सकता, परंतु मार्क्स के भांति उनका मानना है कि व्यवस्थाओं में अंतर्निहित विरोधाभास हैं, इनमें विघटन, विसंगठन तथा परिवर्तन की प्रक्रिया को जन्म देती है। तो मार्क्स की तरह वे बात करते हैं कि प्रत्येक व्यवस्था में अंतर्निहित विरोधाभास जैसे संबंध पाए जाते हैं जो कि विघटन एवं परिवर्तन की प्रक्रिया को जन्म देते हैं, जिससे अंततः यह नवीन संरचनात्मक व्यवस्था का प्रादुर्भाव होता है। मतलब परिवर्तन के माध्यम से ही नवीन संरचना या नवीन व्यवस्थाओं का निर्माण होता है। आगे हैबरमास की विवेचनात्मक सिद्धांत की विषय वस्तु निम्नलिखित है। सामाजिक व्यवस्था के विश्लेषण में मौलिक बिंदु जो हैबरमास द्वारा प्रस्तुत किए गए हैं वे इस प्रकार है। मार्क्स की सैद्धांतिक कमियों की पहचान करते हुए मार्क्स द्वारा संकलित पूंजीवादी व्यवस्था तथा शोषण में मनुष्य की मुक्ति के परिप्रेक्ष्य में सामाजिक सिद्धांतों के विकास की प्रक्रिया तथा स्वरूप का क्या होना चाहिए, इसकी बात हैबरमास करते हैं। इस संदर्भ में max beber द्वारा प्रस्तुत विवेकीकरण या रचनाई रैशनलाइजेशन की क्या प्रासंगिकता एवं उपयोगिता हो सकती है, यह जुर्गिन हैबरमास इसकी बात करते हैं। आगे उन्होंने लुकाक्स, होरखाइमर एवं एडोर्नो जैसे विवेचनात्मक सिद्धांतकार के पूर्ववर्ती सिद्धांतकारों द्वारा विश्लेषित अवधारणाओं का व्यक्तिनिष्ठ चेतना और व्यक्तिनिष्ठा इत्यादि की वर्तमान सामाजिक व्यवस्था के संदर्भ में क्या उपयोगिता है, इस बारे में हैबरमास चर्चा करते हैं। चौथा पॉइंट उन्होंने रखा है कि विवेचनात्मक सिद्धांत को भविष्य में किस प्रकार विकसित किया जाए कि उसमें सामाजिक व्यवस्था के परिप्रेक्ष्य में विश्लेषण के संदर्भ में भौतिक उत्पादन प्रणाली, भौतिक उत्पादन प्रणाली एवं राजनैतिक संगठन एवं राजनैतिक प्रणाली सम्मिलित किया जा सकता है या नहीं, इन बातों की चर्चा जुर्गिन हैबरमास अपने सिद्धांत में करते हैं। हैबरमास की मान्यता रही कि सैद्धांतिक विश्लेषण के क्रम में सामाजिक व्यवस्था को पूंजीवादी संक्रमण संस्करण में समानता, असमानता एवं शोषण इत्यादि बहुचर्चित एवं बहुविश्लेषित बिंदुओं को नए सिरे से विवेचना के स्थान पर लिया जाना या इस बात की विवेचना आर्थिक उपयोगी होनी चाहिए कि सामाजिक व्यवस्था में पूंजीवादी जैसे प्रभावी उपव्यवस्थाओं संगठन के आधार पर क्या है, इसकी प्रेरक शक्तियों का स्वरूप कैसा है, इनकी पहचान तथा व्याख्या किए बिना एक समानतावादी व्यवस्था के निर्माण में सैद्धांतिक व्यवहारिक बिंदुओं तक नहीं पहुंचा जा सकता। तो हैबरमास कहते हैं कि असमानता एवं शोषण इत्यादि बहुचर्चित एवं बहुविश्लेषित बिंदु हैं, जिनकी नए सिरे से विवेचना का स्थान या विश्लेषित करने के लिए केवल आर्थिक उपयोगी होना यह आवश्यक नहीं है। इसके अंतर्गत उन्होंने सामाजिक व्यवस्था में पूंजीवादी प्रभाव और उनकी उपव्यवस्थाओं मतलब आर्थिक व्यवस्थाओं के अलावा भी कई जो करने करने सॉरी कई जो अन्य कारण हैं उनका भी आधार बनाकर व्याख्या किया जाना चाहिए। हैबरमास ने सार्वजनिक क्षेत्र का विश्लेषण, analysis of the public sphere, यह उनकी एक अवधारणा है, सार्वजनिक क्षेत्र का विश्लेषण, पब्लिक स्फीयर। उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित पुस्तक structural structural transformation of the public sphere में जुर्गिन हैबरमास ने अपनी विवेचनात्मक सिद्धांत के विश्लेषण में एक महत्वपूर्ण मानव जीवन के सामाजिक क्षेत्रों की चर्चा की है। मानव जीवन के सामाजिक क्षेत्रों की चर्चा की है। मानव जीवन के सामाजिक क्षेत्र के तात्पर्य उनका है कि जीवन के सामाजिक आयामों से जिसमें लोग जीवन के सार्वजनिक पक्षों की चर्चा करते हैं। आगे वे कहते हैं कि व्यक्तिगत मूल्यों का कोई स्थान नहीं होता है। हैबरमास कहते हैं व्यक्ति समाज व्यक्ति समाज में रहता है, वहाँ पर व्यक्तिगत मूल्यों का कोई स्थान नहीं होता, बल्कि सामाजिक मूल्यों को प्राथमिकता दिया जाता है। इसमें सहभागिता तथा अन्य लोगों से व्यक्तियों की अंतःक्रिया एवं पारस्परिकता से प्रभाव से समाज में व्याप्त पारस्परिक विरोधों के समाप्त के अवसर निर्मित होते हैं तथा जीवन के सार्वजनिक क्षेत्र में सद्भाव की दशा अपेक्षाकृत बढ़ जाती है। तो पब्लिक स्फेयर्स की चर्चा करते हुए हैबरमास कहते हैं कि व्यक्तिगत मूल्यों का कोई स्थान नहीं है। व्यक्ति समाज में से सहभागिता या अन्य किसी व्यक्ति से अंतःक्रिया करके उससे जुड़ता है, जिससे कि पारस्परिक विरोधाभासियों का समाप्ति होने के अवसर निर्मित होते हैं और जो सार्वजनिक क्षेत्रों में सद्भाव की दशा अपेक्षाकृत बढ़ा देते हैं। स्पष्ट करते हुए हैबरमास ने यूरोप में अठारहवीं शताब्दी में प्रचलन में रहने वाले कहवा घरों, रेस्तरां, क्लब, वाचनालयों आदि का उदाहरण दिया है। जुर्गिन हैबरमास कहते हैं कि व्यक्ति पब्लिक स्थान पर कहवा घर, अठारहवीं शताब्दी में ऐसे कहवा घर, रेस्तरां, क्लब या वाचनालय थे जहां व्यक्ति जाकर सोशलाइजेशन होता था, अर्थात अन्य व्यक्तियों से मिलता जुलता था तथा सद्भावना की भावना को बढ़ाता था, अपने विचारों को चर्चा करता था या समाज के विचारों से को समझता था। आगे हैबरमास के अनुसार बाजार की प्रधानता वाली आधुनिक अर्थव्यवस्था में विकास एवं वर्चस्व की भी सार्वजनिक क्षेत्रों की उल्लेखनीय भूमिका रही है। तो यहाँ सार्वजनिक क्षेत्र की बहुमुखी चर्चा करते हुए हैबरमास कहते हैं आधुनिक अर्थव्यवस्था में भी बाजार की प्रधानता, अर्थात बाजार एक ऐसा स्थान है जहाँ, जिसे हम सार्वजनिक क्षेत्र के रूप में देखते हैं, जहाँ व्यक्तियों का आना जाना होता है, व्यक्ति आपस में मिलते हैं, अंतःक्रिया करते हैं, विचारों का आदान प्रदान होता है तथा प्रभावित होते हैं। वह आधुनिक अर्थव्यवस्था में भी इसका प्रमुख भूमिका के रूप में हैबरमास देखते हैं। हैबरमास के अनुसार पूंजीवादी में आवश्यक एवं तार्किक विस्तार नौकरशाही के विकास में कानूनों की सहायता में राज्य द्वारा व्यक्ति की स्वतंत्रता नियंत्रण मानव जीवन में सार्वजनिक क्षेत्रों के संकुचन अथवा पतन के प्रमुख कारण हैं। तो हैबरमास के अनुसार पूंजीवादी व्यवस्था में अनावश्यक रूप से तार्किक विस्तार, नौकरशाही के विकास, कानूनों की सहायता से राज्य द्वारा व्यक्ति की स्वतंत्रता पर नियंत्रण मानव जीवन के सार्वजनिक क्षेत्र के संकुचन अथवा पतन का प्रमुख कारण है। तो हैबरमास ने यह कहने का प्रयास किया है कि राज्य के नियंत्रण से व्यक्ति को क्या करना है, पब्लिक किस स्थान पे कैसे रहना है, यह सब निर्धारण होता है, जिससे व्यक्ति के सार्वजनिक क्षेत्रों के अधिकारों का हनन हुआ है। उनके अनुसार सार्वजनिक क्षेत्रों को जीवित करके व्यक्ति के दमन एवं शोषण को कम किया जा सकता है। तो हैबरमास कहते हैं कि व्यक्ति को सार्वजनिक क्षेत्रों को अधिक अधिक बढ़ाकर व्यक्ति के सामाजिक रूप से उसका सोशलाइजेशन अर्थात समाज में रहने की क्रिया को बढ़ाकर व्यक्ति द्वारा दमन एवं शोषण होने वाले शोषण को कम किया जा सकता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। इसका अगला पार्ट आपको कल मिलेगा। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। एक ज़रूरी जानकारी कि सोमवार से लेकर शनिवार तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर सोशियोलॉजी की क्विज दो टाइम पर करवाई जाती है। यह दोपहर में एक बजे अर्थात एक पीएम और रात में नौ पीएम पर यह क्विज कंडक्ट कराई जाती है। तो आप हमारे Telegram channel Rajput Shani search करके जुड़ सकते हैं, जिससे आपको क्विज करने में आसानी होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।